Hello friends, welcome to my channel Akanksha kitchen. तो आज हम बनाएँगे रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पुलाव, वो भी घर में सिंपल एंड इजी इंग्रेडिएंट के साथ। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है, ये बहुत ही आसानी से घर पर बनाया जा सकता है। तो आइए चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। मटर पुलाव बनाने के लिए लिए हैं मैंने एक गिलास चावल, जो कि अगर मेज़रमेंट से माने तो वो 200 ग्राम है। अब हम क्या करेंगे, इनको साफ़ पानी से वॉश कर लेंगे और इनको 10 से 15 मिनट के लिए भगो देंगे। अब मैंने मटर पुलाव बनाने के लिए चावल, जो कि एक गिलास है, और इनको मैंने भिगो लिया था। और ये लिया है हमने एक गिलास चावल के लिए सवा गिलास पानी। और ये लिए मैंने 100 ग्राम फ्रोज़न मटर। आप चाहें तो आप फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये लिया है मैंने वन थर्ड टेबल स्पून नमक, थ्री से फोर टेबल स्पून घी और 10 से 12 काजू के पीस लिए हैं मैंने। और हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें लिया है मैंने एक तेज पत्ता, एक दालचीनी, एक जावित्री, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और चार लौंग। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम गैस का फ्लेम चलाकर कुकर को रखकर इसमें घी डाल देंगे। हम घी डालेंगे, जो हमने तीन से चार चम्मच घी लिया था वो इसको इसमें डाल देंगे। अब हम इसको हल्का गर्म कर लेंगे। जैसे ही हमारा घी हल्का गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें अपने सारे खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें हमने लिया एक तेज पत्ता, एक जावित्री, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और चार लौंग। ये सब हम इसमें डालकर इसको मिला लेंगे, इसको थोड़ा हल्का भून लेंगे। हमें इसका हल्का भून लेना है, जिससे इसकी अच्छी खुशबू आएगी पुलाव में। अब ये भुन गए हैं। अब हम इसमें अपने जो हमने काजू लिए थे 10 से 12, उसको अब इसमें हम डाल देंगे और इसको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसको ऐसे ही चलाएँगे। अब जो हमने ये मटर ली थी फ्रोज़न मटर, वो अब हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो आप फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं।
अब थोड़ी देर हम इसको चलाएँगे, कम से कम एक मिनट तक हम इसको ऐसे ही चलाएँगे। और अगर आपने फ्रेश मटर लिया है तो आप उसको कम से कम दो मिनट तक ऐसे ही चलाएँ। अब इसमें हम अपने जो हमने चावल लिए एक गिलास, वो इसमें डाल देंगे। हम इसको मिक्स कर लेंगे। हमें बहुत हल्के हाथों से इसको चलाना है, जिससे कि चावल बिल्कुल भी टूटे ना। अब ऐसे ही हमें हल्का इसको छोड़ देना है मीडियम गैस का फ्लेम करके, जिससे इसमें एक मसालों की अच्छी खुशबू आ जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास चावल में सवा गिलास पानी। हम उसी गिलास से डालेंगे जिससे हमने चावल लिए हैं। तो पहले हमने डाल दिया एक गिलास पानी, फिर इसमें हम थोड़ा पानी और ले लेंगे जिससे वो सवा गिलास हो जाए। तो ये हमने सवा गिलास पानी ऐड कर दिया है चावलों में। अब हम इसमें नमक डालेंगे, जो कि है वन थर्ड टेबल स्पून। अब इसको हल्के हाथों से मिक्स करके अब हल्का सा बॉईल आने देंगे हम इसको बिना इसका ढक्कन लगाए। अब जैसे हल्का बॉईल आ जाएगा हम कुकर का ढक्कन को बंद कर देंगे और इसमें एक सीटी हमें लगानी है। एक सीटी लगाने के बाद हमें अब गैस को फ्लेम को बंद कर देना है और अपने चावलों को खोल लिया है हमने और हमारा वेज पुलाव बन के बिल्कुल तैयार है। अब इसको हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है और आप आसानी से इसको घर पर बना सकते हैं। आप इसको मटर पनीर या किसी भी सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं। हमारा एक एक चावल एकदम खिला खिला हुआ बना है। अगर आप इसी मेज़रमेंट के साथ मटर पुलाव बनाएँगे जैसे मैंने बताया है तो बिल्कुल ये रेस्टोरेंट जैसा बनेगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ।